आणि यानंतर थेट जाऊयात, ठाकरे गटाचे खासदार Sanjay Raut बोलतात.
सावरकर यात्रा निकाली थी, तो क्या इंडिया अलायंस बीजेपी को करारा जवाब देने के लिए हूबहू वो तरह की जो प्लान्स है वो
उसमें क्या, गांधी गांधी है, सावरकर सावरकर है। अपनी अपनी विचारधारा लेकर हम आगे जाते हैं, लेकिन सावरकर भी देशभक्त, देशप्रेमी थे और गांधी जी ने तो देश के इतने बड़े स्वतंत्रता संग्राम में जो लीडरशिप की है, इसलिए तो सभी G20 के जो लीडर्स आए थे उनको लेकर प्रधानमंत्री मोदी राजघाट गए थे ना, एक स्पेशल प्रोग्राम बनाया था, जो बाइडन से लेकर कनाडा के प्राइम मिनिस्टर तक। तो हमने मांग की थी फिर सावरकर के पुतले के वहाँ क्यों नहीं गए आप? नेताजी सुभाष चंद्र बोस भी थे, सावरकर जी भी थे दिल्ली में, लेकिन आप गए गांधी जी के यहाँ, राजघाट पर गए। तो ये जो कंपटीशन की बात है, ये आप बीजेपी को पूछना चाहिए, हमको नहीं पूछना चाहिए। आज गांधी जी की जयंती है, गांधी जी को हम याद करते हैं। देश के लिए जो काम किया है गांधी जी ने, उसको हम भूल नहीं सकते। सत्य के पुजारी थे, लेकिन ये देश से सत्य गायब हो गया है। तो हमारी लड़ाई रहेगी 2024 की सत्य के पुनर्स्थापना करने के लिए। इसलिए सभी ने मैं गांधी हूँ, उसका मतलब है मैं सत्यवादी हूँ, मैं सत्य के लिए लड़ूंगा।
तुम्ही या रॅलीला जाणार आहात का?
हा मला प्रश्न, हा तुम्ही आम्ही हा प्रश्न नाही आहे, चालू आहे ना तिकडे, तुम्ही आम्ही काय।
सामना में जो अग्रलेख लिखा है सर,
खालिस्तान के मूवमेंट पर आपने बताया है कि 2024 के अंदर क्या ये चुनाव का एजेंडा रहेगा? लगातार खालिस्तान
हो सकता है, मैं बार बार ये बोल रहा हूँ, विश्वगुरु है हमारे प्रधानमंत्री। पाकिस्तान के बारे में जब भी बात आती थी 10 साल पहले, तब हमने सुना है और हमें गर्व होता था प्रधानमंत्री जी की सीना 56 इंच का है और पाकिस्तान को अब वो ख़त्म करते रहेंगे। लेकिन अब इस चुनाव में लगता है भारत पाकिस्तान नहीं होगा, लगता है भारत खालिस्तान होगा, उसकी तैयारी चल रही है।
सर, इसी के साथ साथ लगातार Maharashtra में त्योहारों पर politics चलती रहती
एक मिनट,
मेरी बात सुनिए,
है।
पूरी करो।
मेरी बात सुनिए, भारत खालिस्तान होगा क्या? इतना बड़ा भारत देश, इतने महान विश्वगुरु, इतनी बड़ी महासत्ता हो रही, क्या तीसरी महासत्ता हो रही है, और आज हमारे हाई कमिश्नर ब्रिटेन के, उनको रोका जाता है गुरुद्वारे में जाने से। हिम्मत कैसी होती है? उनकी गाड़ी को रोककर खालिस्तान जिंदाबाद के नारे दिए जाते हैं। कनाडा में हमारे मंदिरों पर हमला हो रहा है, ये कैसा चल रहा है, क्या चल रहा है ये माहौल? आज कनाडा में शुरुआत हुई है, फिर ब्रिटेन में आ गए, धीरे धीरे ये दिल्ली तक आ जाएंगे और 2024 तक पूरा माहौल ख़राब करने के बाद ये चुनाव को सामने जाएंगे और फिर देश को कैसा खतरा है और एक में हमारे नेता है बस और कोई नहीं, एक एक चुनाव में जाएंगे। नया मुझे लगता है कोई गड़बड़ दिखती है आजकल, ये धीरे धीरे उसका ऊपर का पर्दा उठ जाएगा।
सर, सुप्रिया सुले का बयान आया कि उन्हें इलेक्शन कमीशन पे भरोसा है, लेकिन जिस तरह से प्रफुल्ल पटेल डेट्स डिक्लेयर कर रहे हैं तो उनको थोड़ी सी घबराहट।
प्रफुल्ल पटेल को शायद भारतीय जनता पार्टी ने इलेक्शन कमीशन का प्रमुख या मुखिया बनाया होगा। जैसे जब हमारी सुनवाई वहाँ चल रही थी तो शिंदे गुट के कुछ लोग ऐसी डेट देते थे, तो उस ज़माने में उस कार्यकाल में शिंदे गढ़ के 2-4 लोगों को भी इलेक्शन कमीशन में बिठाया था एज ए मेंबर, और वो डेट देते थे। आज प्रफुल्ल पटेल जी वो काम कर रहे हैं। देखिए, ये इलेक्शन कमीशन आप इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमीशन नहीं रहा है, ये किसी के हाथ में से जो एक बोलता है ना कठपुतली, कठपुतली बन गई है। जो ऊपर से आदेश आएगा वही निर्णय मिलेगा। संविधान या नियम कानून बहुमत उसके आधार पर अब इलेक्शन कमीशन निर्णय नहीं देता है। ये हमने भी उसका अनुभव लिया है। शिवसेना बाला साहब ठाकरे जी की है, शिवसेना के अध्यक्ष उद्धव ठाकरे थे, कुछ एमएलए छोड़कर चले गए तो इलेक्शन कमीशन ने पार्टी जो लोग फूट गए 40 उनके हाथ में दे दी। ये कौन सा कानून, कौन सा नियम? तो डर है सुप्रिया जी का, ये डर सही मायने में सच है, क्योंकि यहाँ कुछ भी हो सकता है। लेकिन फिर भी मैं ये कहूँगा, संविधान अभी जिंदा है और सर्वोच्च न्यायालय भी जिंदा है।
सर,
सर, मराठीत हाच प्रश्न.
बोला,
दशहरा की रैली को लेकर हो रहा है।
सर, मराठीत हाच प्रश्न की सुप्रिया सुळे म्हणतात की इलेक्शन कमिशनवरती भरोसा आहे, परंतु प्रफुल्ल पटेल जे आहेत ते इलेक्शन कमिशनचे अनेक डेट्स देत आहेत. 6 ऑक्टोबरला निर्णय येईल म्हणतात प्रफुल्ल पटेल. याकडे तुम्ही कसं पाहता? कारण की तुमच्या पक्षाच्या वेळेस पण असं झालं.
याच्याकडे आम्ही असं पाहतो की या अनुभवातून शिवसेना गेली आणि जाते. या देशामध्ये इलेक्शन कमिशनच्या माध्यमातून भारतीय जनता पक्ष आणि त्यांचे दिल्लीतले राज्यकर्ते हे खेळ करतायत. सर्व घटनात्मक आणि संवैधानिक पदांवरच्या व्यक्तींचा ताबा घ्यायचा आणि आपल्याला हवे ते निर्णय घ्यायचे. एक सर्वोच्च न्यायालय सोडलं तर अजून त्यांच्या हातामध्ये बाकी सगळं त्यांच्या हातामध्ये आलेलं आहे. शिवसेना जेव्हा फुटली तेव्हा 40 आमदार सोडून गेले. या एका भूमिकेवर निवडणूक आयोगानं शिवसेना शिंदे गटाच्या ताब्यात दिली. हा सरळ सरळ अन्याय आहे. बाळासाहेब ठाकरेंनी शिवसेना स्थापन केली. 55 वर्षानंतर त्या शिवसेनेची सूत्र अधिकृतपणे उद्धव ठाकरे यांच्या हातात आली. उद्धव ठाकरे यांच्या हातात शिवसेना आली तेव्हा आजचे Eknath Shinde हे शिवसेनेच्या कार्यकारिणीत सुद्धा नव्हते. लक्षात घ्या, शिवसेना पक्षप्रमुख उद्धव ठाकरे कार्याध्यक्ष झाले पक्षाचे तेव्हा Eknath Shinde ठाण्यातले नगरसेवक होते. शिवसेना त्यांची कशी हो झाली? बाळासाहेब ठाकरेंच्या निधनाच्या वेळेला फार तर Eknath Shinde आमदार असतील, शिवसेनेचे नेते नव्हते. आणि आज तुम्ही अचानक ही शिवसेना एकनाथ शिंदे यांची सांगता, हे निवडणूक आयोग आ ये कौन सा दुकान है? ये तो दुकान है किसी का. अगर शिवसेना ये किसी एक गट को दे सकते हैं तो सुप्रिया सुळे जी का डर, तिची भीती जी आहे सुप्रियाजींची, ती रास्त आहे. इथे काही होऊ शकतं. त्या काळामध्ये शिंदे गटाचे काही लोक तारखा द्यायचे, आता निर्णय आमच्याच बाजूनं लागणार, हाच निर्णय लागणार, चिन्ह आणि पक्ष आम्हाला मिळणार, हे तुम्ही कोणत्या आधारावर सांगत होता? जणू काही ह्यांना निवडणूक कमिशनचं मेंबर केलं होतं. आज बहुतेक काही काळापुरतं फुटलेल्या NCPच्या गटाला प्रफुल्ल पटेलना वगैरे भारतीय जनता पक्षानं या इलेक्शन कमिशनचं मेंबर करून घेतलं आहे हा निर्णय लागेपर्यंत. पण एक लक्षात घ्या, संविधान अजून जिवंत आहे, सर्वोच्च न्यायालय अजून जिवंत आहे, न्याय मेलेला नाही, हे भविष्यात कळेल.
सर, आशिष शेलार, तुम्ही काल म्हटलात की शिवसेना ही वाघनखं आहेत म्हणून.
लगातार सरकार में ऑल is not well का अलार्म बज रहा है. अजित पवार की इंटरफेरेंस से भाजपा और शिंदे सेना दोनों को ही तकलीफ
मुझे मालूम
सर, जनरल VK Singh का बयान आया है, आने वाले दिन में जो POK है वो भारत में मर्ज हो जाएगा, ऐसा बोल रहे हैं.
है.
किस तरह से दिन नजदीक?
जनरल साहब खुद देश के प्रमुख थे, आर्मी चीफ थे, तब उनको ये संधि चांस मिल रहा था ना POK Hindustan में शामिल करने का. सबसे पहले जनरल साहब ने उनके नेताओं को कहना चाहिए, प्रधानमंत्री गृहमंत्री को, मणिपुर पहले अपने देश में बचा के रखिए. जो मणिपुर में हो रहा है हमारे देश के अंदर, आप मणिपुर को नहीं संभाल पा रहे हो, आप मणिपुर के बारे में बोलिए. प्रधानमंत्री जी, गृहमंत्री जी और जनरल VK Singh ji, कृपा करके मणिपुर में क्या हो रहा है, क्या मणिपुर बचेगा या नहीं बचेगा, उस बारे में कृपा करके आप देश को अवगत कीजिए.
सर, Maharashtra की बात करें तो जैसे मुलुंड में एक तस्वीर नजर आई कि मराठी महिला को गुजराती परिवार दुकान में घर नहीं दे रहा था, सेम वैसे कांदिवली में भी एक इंसिडेंट सामने आया कि कुछ गुजरातियों ने मराठी लेडी है उसकी प्रॉपर्टी अपने नाम की, जिसको पुलिस केस भी चल रहा है.
सर, सुप्रीम कोर्टाने जो 16
तो लगातार मराठी मानुस की स्थिति Maharashtra में ऐसी क्यों हो रही है लगातार ऐसी घटना?
Eknath Shinde जिम्मेदार उनके, और भारतीय जनता पार्टी। इसलिए तो शिवसेना को कमज़ोर किया है। शिवसेना तोड़ने की मुख्य वजह यह है कि मुंबई और Maharashtra में मराठी मानुस का आवाज़ दबाया जाए। मुंबई पर जो मराठी मानुस का एक आवाज़ है, ताकत है, उसको ख़त्म किया जाए। इसीलिए शिवसेना को भारतीय जनता पक्ष ने तोड़ा है और Eknath Shinde और उनके लोग जो बेईमान है Maharashtra के, वो उसके लिए जिम्मेदार है। लेकिन ये सभी का संज्ञान हमने लिया है और आप देखिए आने वाले दिनों में क्या होता है।
दशहरा की रैली इस बार कितनी ऐतिहासिक होगी, क्योंकि ग्राउंड को लेकर अभी भी जंग जारी है, पहली मशाल के साथ आपकी रैली हो रही है।
देखिए, जहाँ भी होती है दसरा रैली शिवसेना की, वहाँ इतिहास बना जाता है। 50-55 साल से हम शिवाजी पार्क पर रैली कर रहे हैं। अब ये बेईमान लोग उसका ऊपर दावा करते हैं। यही तो है ना कमज़ोर करने की जो ताकत चल रही है, जो साजिश चल रही है, यही है कि शिवसेना को कमज़ोर कीजिए, शिवसेना के सामने चैलेंज अपने लोगों से खड़ा कर दीजिए। लेकिन आप हमारे सामने कितनी भी रुकावटें डालें, ये रैली होगी और रैली शिवतीर्थ पर होगी। चाहे आपकी सत्ता हमको कुचलने की कोशिश करे, दबाने की कोशिश करे, दिल्ली से आर्मी बुलाइए, कोई फर्क नहीं पड़ता है, ये रैली होगी।
सर, संपूर्ण सुप्रीम कोर्टाने जो 16 आमदार अपात्रतेच्या निर्णयासंदर्भात अध्यक्षांच्या प्रक्रियेवरती नाराजी दर्शवली, त्यानंतर आता मुख्यमंत्री आणि दोन्ही उपमुख्यमंत्री यांची वर्षामध्ये एक बैठक झाली. त्या बैठकीमध्ये
त्यांचा प्रश्न, चहा पानाला लोक भेटतात, सरकारी खर्चानं चहा पान करतात.
सर, आप लगातार केंद्रीय एजेंसी की बात करते हैं, सुजीत पाटकर के ऊपर जो ईडी ने चार्जशीट दायर।
मुझे मालूम है, मैंने अब तक पढ़ी नहीं है।
पण सुजित पाटकरांचं सुजित
सर, एनआईए का बयान आया मणिपुर को लेके। मणिपुर में मतलब जो मिलिटेंट है, कुकी मिलिटेंट्स और ये मतलब ये उस कब्जा करना चाह रहे हैं, इस तरह से बयान आया है। बांग्लादेश से भी कुछ लोग हैं।
मैंने कहा ना, पहले मणिपुर शांत कर दीजिए।
तर मणिपूरच्या प्रश्नाकडे सरकारनं लक्ष द्यावं अशी टिप्पणी Sanjay Raut यांनी केली आहे.
ABP Majha, उघडा डोळे, बघा नीट.